Hello everyone, this is Tanu Tiptan और आज हम करने वाले हैं GST goods and service tax के Question Paper जो प्रीवियस ईयर आए हुए हैं 2019 से लेकर 2022 तक के। इससे पहले जो बाकी सब्जेक्ट आपके जैसे लाइक का income tax, auditing, financial management, cost accounting, सभी के Question Paper अपलोड हो चुके हैं 2018-19 से लेकर 2022 तक के। ये भी है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के। बाकी यूनिवर्सिटी जैसे कि MD university, G I G U university Rewari की जो है ये, ठीक है, Delhi university, C R S university, most of जितने भी यूनिवर्सिटी के Question Paper जो बच्चों ने भेजे थे वो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं हमारे Question Paper चैनल पर। सो प्लीज़ उस चैनल पर विजिट कीजिए और अपनी अपनी यूनिवर्सिटी का भी देख लीजिए। और बाकी मैं आपको एक और एडवाइस देती हूँ, बाकी सभी यूनिवर्सिटी के Question Paper चेकआउट करके जाइए, क्योंकि देखो सब्जेक्ट सेम है सभी के। गुड्स एंड सर्विस टैक्स देखो एम डी यू के अंदर भी आया, कुरुक्षेत्रा के अंदर भी आया और हमारे सी आर एस सी के अंदर भी आया है। क्वेश्चन किस तरह से मोल्ड होके आएंगे वो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि मैं तभी इतने सारे Question Paper अपलोड कर रही हूँ सब स्पेशल आप सभी बच्चों के लिए, ठीक है। सो आपकी ये, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एग्जाम देने से पहले इन सभी Question Paper को ज़रूर देख के जाइए कि किस तरह से क्वेश्चन क्या है बनकर आए हैं, किस तरह से अब की बार बनने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ थी, इनकम टैक्स की हो गई है, goods and service tax, goods, goods and service का हो गया है, ठीक है, ऑडिटिंग की हो गई है, Cost Accounting की हो गई है, इन सभी के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की भी सीरीज़ मैंने ऑलरेडी निकाल चुकी हूँ। उनका सभी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और जो Question Paper जो चैनल है स्पेशल जो आपके लिए बनाया है उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिलेगा, ठीक है। अब हम जो ये Question Paper कर रहे हैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का है और 2019 का है। 2019 से लेके इसमें 2022 तक के क्वेश्चन है, Question Paper है वो हम करेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, टाइम जो अलाउ किया गया है 3 घंटे अलाउड किया गया है और मैक्सिमम कितने नंबर का पेपर होने वाला है आपका, 80 नंबर का पेपर होने वाला है। और इसके अंदर आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और जो पहला क्वेश्चन होगा वो आपका कंपलसरी है, ठीक है जी। देखो जो कंपलसरी क्वेश्चन है वो कैसे दिया हुआ है, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, फर्स्ट के ही 5 पार्ट मिलेंगे आपको। कह रहे कि is GST is a cure for all the prior indirect taxes, ठीक है जी। ये क्वेश्चन नया है, इसको टिकअप कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, रिवर्स चार्ज क्या है, ये क्वेश्चन पुराना है, मोस्ट रिपीटेड है, आप देख लीजिए इसको, ठीक है। नेक्स्ट है इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होते हैं, ये वाला चैप्टर से जो क्या है बड़ा क्वेश्चन भी बनकर आएगा। आप देखना जो लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे ना तब आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट से बहुत से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका फोर्थ क्वेश्चन, क्या कह रहा है, कंपाउंडिंग। जो क्वेश्चन रिपीट होंगे और जो क्वेश्चन नए हैं मैं आपको उनको प्रॉपर नोटिफाई करूंगी, ठीक है। जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन था वो थोड़ा नया था, ये अभी से मैंने भी नहीं करवाया था, बट आपको मैं बता देती हूँ, इसको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करके चले जाना। इन केस आ जाता है तो आप करके आ जाना, ठीक है।
और बाकी ये रिवर रिवर्स चार्जिंग है, इनपुट टैक्स क्रेडिट है, कंपाउंडिंग है, GST GST return form number one ये आपका लास्ट वाले चैप्टरों में से आया हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं, आप इनको बिल्कुल पक्के करके जाना है, क्योंकि जो इनपुट टैक्स क्रेडिट वाला चैप्टर है ना, उसमें से लॉन्ग तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है कि लॉन्ग भी आएगा। आप देखना, अभी अभी हम करेंगे, ठीक है। इसमें जो बड़ा क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि define GST, goods and service tax को आपको डिफाइन करना है और ऑल्सो इसकी फीचर भी एक्सप्लेन करनी है। Most repeated and most important question है बच्चे, और ये जो क्वेश्चन है चैप्टर नंबर सेकंड से है, क्योंकि पहला चैप्टर तो बिल्कुल बिल्कुल ही बेसिक सा है, इंट्रोडक्शन दी हुई है कितने तरह के टैक्सेस होते हैं, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है आपका चैप्टर नंबर सेकंड से आया हुआ है। और सेकंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन क्या है कि explain in detail the provisional levy and collection of the CGST and SGST। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, Levi and collection वाले चैप्टर से। I hope seven chapter मेरे पास अभी फ़िलहाल बुक नहीं है क्योंकि मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, फिर भी मैं आपके लिए Question Paper क्यों अपलोड कर पा रही हूँ, क्योंकि ये जो Question Paper है हमारे ही एक स्टूडेंट ने सेंड किया है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से बिलोंग करता है। देखो उसने मेरे को सेंड किया है थ्रू द ईमेल, जिनका नाम मैं आपको प्रॉपर शो करना चाहूँगी क्योंकि बहुत ही अच्छी बात है, बच्चे इस तरह से एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं। और ज़रिया मैं कैसे, जैसे वो पता है उन्होंने क्या बोला कि मैम जिस तरह से आपने हमारी हेल्प की है वैसे ही आप सभी बच्चों की भी हेल्प करो इन क्वेश्चंस की पेपर की हेल्प से। सो उस बच्चे का नाम है अमित, जिन्होंने आज ही मेरे को ये Question Paper सेंड किया है, और सॉरी कल किया था, और जो कि मेरे को जैसे भी टाइम मिल रहा है मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, ठीक है। डैम श्योर आपका जैसे 26 को एग्ज़ाम है तो 26 के एग्ज़ाम होने से पहले आपको सभी Question Paper आपको अवेलेबल हो जाएंगे हमारे Question Paper चैनल पर भी, ठीक है। सो आपसे भी हम्बल रिक्वेस्ट है, जैसे ही आपके 26 को एग्ज़ाम हो जाए तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर के ऊपर भी आपको पीडीएफ की फॉर्म में भेजना है। पहली बात तो पीडीएफ की फॉर्म में अपना Question Paper हमारे साथ शेयर करना है, या फिर आप हमारे ईमेल के थ्रू भी आपको है Question Paper सेंड कर सकती हैं, ठीक है, कि मैं बाकी बच्चों की भी आपकी तरह ही हेल्प कर पाऊँ, ठीक है। सो ये सभी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, हमारी ईमेल आईडी भी, हमारा व्हाट्सअप नंबर भी और सभी वीडियोस का लिंक भी, ठीक है जी। ये जो थर्ड क्वेश्चन है ये भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो ऑडिटिंग हो गया, एडवर्टाइजमेंट हो गया, ये कुछ एक बेसिक रिटेल मैनेजमेंट हो गया, एच आर एम का सब्जेक्ट हो गया, और साथ में आपका एक और सब्जेक्ट है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम हो गया। ये कुछ एक सब्जेक्ट है जिनके अंदर पर्टिकुलर क्वेश्चन ही आते हैं, पर्टिकुलर क्वेश्चन पर्टिकुलर चैप्टर से आते हैं। सो आपको इनके ऊपर बिल्कुल बहुत अच्छे से फोकस करना है, ठीक है। Levi and collection वाला चैप्टर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि discuss in detail the provision regarding the availability of the credit in the special circumstances. आपको डिटेल प्रोविजंस बतानी है, ठीक है, किसके regarding, credit in special circumstances के रिगार्डिंग, ठीक है। ये क्वेश्चन मेरे को नया लग रहा है, आप इसको बिल्कुल टिकअप कर लेना। नेक्स्ट क्या है, Discuss the provision for determining the trim supply and service provide under reserve charges basis. ये क्वेश्चन भी बहुत रिपीटेड है, ठीक है। इसको ये तो मैंने ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, जिसके अंदर मैंने इनकम जीएसटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जब सीरीज आई थी, ठीक है। आपको नज़र भी आ रहा होगा, देखो BCom third year semester fifth दिसंबर 2019 का ये पेपर है, ठीक है जी। हिंदी वाले बच्चों के लिए भी अवेलेबल है, आप देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सप्लाई वाले चैप्टर आपकी आपकी बुक के अंदर तीन मिलेंगे, उन सप्लाई वाले चैप्टर से एक सप्लाई का क्वेश्चन आने वाला है, कंफर्म है, एक तो कंफर्म है, आएगा ही आएगा। देखो क्या क्वेश्चन है कि what is the play place and supply in a GST. GST के अंदर प्लेस और सप्लाई का क्या मतलब होता है, क्या स्थान है, ठीक है। What is the relevance and need for the determine the place and supply, ठीक है। आपको रेलिवेंस बतानी और नीड बतानी है कि क्यों प्लेस और सप्लाई को डिटरमाइन किया जाता है, निर्धारित किया जाता है, ठीक है, अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग। ये क्वेश्चन आपका सप्लाई वाले चैप्टर से है, सप्लाई वाला चैप्टर भी बेसिक है, वो वहाँ से क्वेश्चन बनकर ही बनकर आएगा। नेक्स्ट क्या है कि discuss the feature and tax invoice. Discuss करना है फीचर एंड टैक्स इनवॉइस के ऊपर। बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सब्जेक्ट है जीएसटी। वैसे बच्चे कहते हैं मैम टफ है, मुझे नहीं लगता ये टफ है, क्योंकि आपकी डेली रूटीन से रिलेट करता है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एट नंबर एट क्वेश्चन क्या है, what are the difference different electronic record maintain for payment and the tax under the GST. Different different जो आपके इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं, उनको एक्सप्लेन करना है। देखो क्या लिखा हुआ है, मैं दोबारा से पढ़ देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक वर्ड मिसिंग है, यहाँ पे उन्होंने कोई बात नहीं, बट आपको इससे थोड़ा सा अंदाजा हो जाएगा कि चैप्टर कौन सा है, क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन क्या है कि explain the various penalty, penalty वाला चैप्टर, Levi and collection वाला chapter very very much important है। देखो यहाँ पर पूरे नौ क्वेश्चन थे, नौ क्वेश्चन में से आपने क्या करना है, केवल और केवल पाँच क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, और पहला जो क्वेश्चन है वो कंपलसरी है, तो that means आपके पास आठ की चॉइस है, आठ में से कोई भी चार करने हैं। बहुत आसान सा है। पहला क्वेश्चन सेकंड चैप्टर बहुत आसान है, Levi and collection वाला बहुत आसान है, और जो आपका ये वाला सप्लाई वाला चैप्टर बहुत आसान है, यहाँ से दो क्वेश्चन बन रहे हैं, और टैक्स इनवॉइस वाला कोई भी कर लो यार, बहुत आसान है, पास होना ज़्यादा मुश्किल बात नहीं होती। चलो हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के पेपर के ऊपर, जो कि है 2021 का है ये, ठीक है। ये क्या है, टाइम इसके अंदर भी सेम है भाई, सेम क्या है कि तीन घंटे का पेपर होने वाला है और तीन घंटे के अंदर आपको अस्सी नंबर का पेपर कंप्लीट करना है।
आप कोई भी पाँच क्वेश्चन अटैम्प्ट कर सकते हो। और पहला क्वेश्चन आपका क्या है, कंपलसरी रहने वाला है। मैं ये बातें सभी क्यों बार बार रिपीट कर रही हूँ, क्योंकि जो पैटर्न रहने वाला है, जो 2019 से चल रहा है, 2018 से चल रहा है, मोस्टली सिमिलर है। बट हाँ, एग्जाम स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना है, आपके देख लेना है कि कौन सा क्वेश्चन कंपलसरी। कभी आप ऐसे ही करते जाओ करते जाओ, क्योंकि आपको लिमिटेड सीट मिलती है बच्चे, ठीक है। तो लिमिटेड सीट को देखते हुए पहले आपको बस जस्ट एक मिनट, ज़्यादा नहीं बोल रही, एक मिनट आपको अपने क्वेश्चन के जो इंस्ट्रक्शन दी होती है ना नोट के अंदर, वो आपको प्रॉपरली रीड करनी है, ठीक है। सो देखो, सबसे पहले जो फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे पास कंपलसरी, वो क्या दिया हुआ है, write a note on the following tax structure in India before independent. Question repeated है, ये हमारा 2022 के अंदर भी आया था और सी आर एस यूनिवर्सिटी और एम डी यूनिवर्सिटी और दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर भी ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर बी कि goods and service tax network क्या होता है। बेसिक क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नॉर्मल एंड फॉरवर्ड चार्जेस क्या होते हैं, ठीक है। नॉर्मल एंड फॉरवर्ड चार्जेस क्या होते हैं ये आपको एक्सप्लेन करना है, बहुत ही ये भी बेसिक है क्योंकि ये सभी क्वेश्चन ना बहुत बार रिपीट हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि person liable for the registration under the GST। ये क्वेश्चन Registration वाले चैप्टर से है। हाँ, Registration की प्रोसेस आने के ज़्यादा चांसेस है क्योंकि मैंने जब बाकी यूनिवर्सिटी के Question Paper करवाए थे ना, तो वहाँ पे Registration के जो प्रोसेस, प्रोसीडर, प्रोसेस के ऊपर बहुत बार बड़े क्वेश्चन आए हुए हैं। आपके यहाँ पर छोटे आए हैं, तो मैं आपको थोड़ी सी एडवाइस दूंगी, तो Registration का जो चैप्टर है थोड़ा सा अच्छे से करके जाना। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर क्या होते हैं। ये भी आसान सा ही क्वेश्चन है, ठीक है। लेजर सप्लाई से जो ऊपर वाला चैप्टर है वो उस वहाँ से आए हुए क्वेश्चन, ठीक है। अब यहाँ पर बड़े क्वेश्चन स्टार्ट हो गए जो आपके कंपलसरी क्वेश्चन से ये हो चुके हैं। पांच क्वेश्चन करने थे जो कि चार चार नंबर के थे, हो गए ट्वेंटी मार्क्स के। अब बात करते हैं हमारे सबसे पहले बड़े क्वेश्चन के ऊपर। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, discuss the benefit and drawback of the goods and service tax. देखो सेकंड चैप्टर से यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है कि आपको बेनिफिट भी बताने हैं, ड्रॉबैक्स भी बताने हैं, किसके, जीएसटी के। जो ऊपर हमने Question Paper किया उसमें क्या था कि उसकी फीचर्स, उसके ऑब्जेक्टिव्स पूछे गए थे, ठीक है। अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, what do you mean by deemed supply, composite supply and mix supply under the GST law. देखो सप्लाई वाला चैप्टर मैं बता रही हूँ कि बेसिक है, आना ही आना है क्वेश्चन, तो यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हिंदी में भी देख लीजिए बच्चे। क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि discuss the benefit and drawback of the registering under the GST composition scheme. Composition scheme क्या होती है, ये आपका फिफ्थ चैप्टर है। स्मॉल, स्मॉल स्केल जो बिजनेसमैन होते हैं ना, उनके लिए कंपोजिशन स्कीम लाई गई थी। ये क्वेश्चन वहाँ से आया हुआ है, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। नेक्स्ट देखो क्या लिखा हुआ है आपका यहाँ पे प्रैक्टिकल है। क्या कह रहा है, देखो प्रैक्टिकल तो आप देखो मैं दिखा सकती हूँ क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो बन जाएगी, देखो आराम से देख लीजिए।
अब हिंदी वाले बच्चे भी देख लीजिए, आपको नज़र आ रहा होगा, देखो बीकॉम सेकंड ईयर 2020-21 का पेपर है ये, ठीक है। अब यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन आ जाता है, आपको शॉर्ट नोट लिखने हैं। शॉर्ट नोट आपके दिए हुए हैं तीन, तीनों पर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। क्या है, रिवाइज्ड इनवॉइस है, रिफंड वाउचर है, ई वे बिल है, ठीक है। यहाँ पर, अ, हिंदी में भी देखो लिखा हुआ है, शॉर्ट नोट लिखने हैं। देखो 15 नंबर में तो कम से कम साढ़े छः, साढ़े छः, पाँच पाँच नंबर के हो गए, हाँ पाँच पाँच नंबर के हो गए, 3 पॉइंट्स हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे हम पहुँचते हैं हमारे सेवन्थ क्वेश्चन के अंदर। मुझे भी ये थोड़ा सा ब्लर नज़र आ रहा है, एक सेकेंड देखो क्या कह रहा है ये seventh question, explain provision related with quarterly return under the composition, composition levy scheme. देखो थोड़ा सा ब्लर है बट मैंने आपको बता दिया, आप देख लेना। ये कंपोजिशन Levi स्कीम वाले चैप्टर से ये इसके अंदर प्रोविजंस बताने क्या क्या प्रोविजंस है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारे पास एट्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है एट्थ, क्या कह रहा है, define tax deducting at source, explain the provision related to the tax deducting at source under the GST law के अंदर। ये चैप्टर नंबर 16 है, आई होप मेरे बुक के अनुसार, ठीक है। अ, और जो इसके अंदर एक और क्वेश्चन आ जाता है, जैसे टीडीएस वाले चैप्टर से ई वे बिल का मैंने आपको ऊपर क्वेश्चन बताया था ना, आया हुआ है ये ई वे बिल और उसकी जो इम्पोर्टेंस है, उसकी जो कंडीशंस हैं, प्रोविजंस हैं, वो आपको क्वेश्चन में बहुत बार पूछे गए हैं, आप उसको देख लेना। क्योंकि मैं जब फर्दर यूनिवर्सिटी का एक्सप्लेन किया था, like Kurukshetra university, D university, C R S university, अब M D, M D university का भी ऑलरेडी हो चुका है। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का मैंने एक पर्टिकुलर Question Paper किया था, वहाँ पर भी आया हुआ था। और जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज़ निकाली थी, important question of the GST, income tax, cost accounting, auditing, further जितने भी सब्जेक्ट आपके सभी के निकाली थी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़, तो मैंने आपको वहाँ पे भी डिस्कस किया था। ये टीडीएस वाला जो चैप्टर है और, अ, ऑफेंस एंड पेनल्टी वाला चैप्टर है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चैप्टर नंबर 16 है, ठीक है। एट द एंड मैं आपको ये भी बताऊंगी कि 17 चैप्टर में से कितने चैप्टर आप करके जाएं जिससे आप क्या है पास हो सकते हो। मेरे हिसाब से आप 9-10 चैप्टर कर जाओगे ना, ईजिली आराम से, बहुत आराम से पास हो जाओगे, ठीक है। ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं होती अपने सब्जेक्ट को क्लियर, क्रैक करने के लिए, ठीक है, एग्जाम को क्रैक करने के लिए। यहाँ पे नाइन्थ क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, डिफाइन जर्नल और residual penalty, explain the discipline related to the penalty. देखो मैंने अभी बोला कि पेनल्टी एंड ऑफेंस वाला चैप्टर जो 17 है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बच्चे बहुत बार कमेंट करते हैं कि मैम कितनी स्ट्रेंथ लिखनी है, कैसे लिखनी है। ये मैंने चाहे आपका दो नंबर का क्वेश्चन है, क्योंकि एमडी और डी यूनिवर्सिटी के अंदर और फर्दर जितनी भी जिनके भी यूनिवर्सिटी के अंदर दो नंबर का क्वेश्चन आता है ना, उनका भी एक्सप्लेन किया था कैसे आप लिखोगे दो नंबर के क्वेश्चन के लिए। चार नंबर का आता है तो कितने पेज भरोगे, कैसे लिखोगे, क्या क्या पॉइंट्स उसके अंदर मेन होने चाहिए। और आठ, दस, पंद्रह, बीस नंबर का अगर पेपर क्वेश्चन आता है तो आप उसको कैसे अटेम्प्ट करोगे। ये सभी बातें मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ जीएसटी के अंदर, important question of the income tax, मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसके अंदर मैंने डिस्कस किया था ना, वहाँ पे मैंने हर जगह एक एक पॉइंट पे एक्सप्लेन किया था कैसे आपको लिखना है, कैसे आपको एक्सप्लेन करना है कि एग्जामिनर आपको अच्छे नंबर दे, है ना, ठीक है। हिंदी वाले बच्चों को भी दिख चुका होगा। यहाँ पर जो आपका 2021 का ये Question Paper फिनिश हो गया है। अब बात करते हैं हमारे 2022 के Question Paper की। 2022 के अंदर क्या क्या जो वही क्राइटेरिया रहने वाला है। देखो फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका है कंपलसरी है, और जो बाकी चार क्वेश्चन हैं उस क्वेश्चन में से क्या है आपको कोई भी सॉरी आठ क्वेश्चन में से कोई भी आपको चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, ठीक है, ठीक है जी। सो आपको अपने अपने में जैसे ये सभी बच्चे, सभी यूनिवर्सिटी के बच्चे देखेंगे, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता लग जाता है किस तरह से पैटर्न आने वाला है, किस तरह से क्वेश्चन मोल्ड होके आने वाला है। देखो क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड है जितने मैं आपको Question Paper में दिखा रही हूँ। कारण ये है क्योंकि हर एक यूनिवर्सिटी के जो एग्जामिनर, जो एग्जाम सेट करने वाले होते हैं ना, उनकी माइंड इंटेंशन एक जैसी होती है, बट वो क्वेश्चन को घुमा देते हैं। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाँ अब की बार तो नया क्वेश्चन आया था, बताया कुछ था, अब आ गया कुछ और। नहीं बच्चे, क्वेश्चन मोस्टली सेम ही आता है, कुछ परसेंटेज चांसेस होते हैं कि वो क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हटके अलग चैप्टर से आ जाए, अटपटा आ जाए, है ना। जैसे अब पिछली बार Income Tax का बहुत ही अलग क्राइटेरिया लिया हुआ था, उसको भी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, और जिसको नहीं मिला तो आगे फिर दोबारा से एक वीडियो डालूंगी जो ये 2018 से लेकर 2022 तक के Question Paper की, आप उसके अंदर ज़रूर नोट करना कि कैसे Question Paper आया हुआ था बीकॉम फिफ्थ सेमेस्टर का, ठीक है। अब देखते हैं हमारे 2022 के Question Paper को। तीन घंटे मिलेंगे इस पेपर को करने के लिए, और इस घंटे तीन घंटे के अंदर आपको 80 नंबर का पेपर कंप्लीट अप करना है। और इसके अंदर सबसे पहले जो क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, टाइप ऑफ टैक्स, टैक्स कितने तरह के होते हैं, बेसिक सा क्वेश्चन है ये, आपका फर्स्ट चैप्टर से है ये, फर्स्ट चैप्टर से देखो क्या क्वेश्चन आ गया चार नंबर में। नेक्स्ट है goods and services tax council. Third question क्या है, ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होती है, ट्रांजैक्शन वैल्यू भी ये भी चार नंबर में आया हुआ है। टाइप ऑफ Registration, Registration वाले चैप्टर से है, चैप्टर नंबर थर्टीन है ये, ठीक है। Civil and criminal liability under the GST law, बहुत बहुत ये बड़े क्वेश्चन में आया है, हंड्रेड परसेंट आया है। और पंद्रह नंबर में तो मैंने कई बार हर यूनिवर्सिटी के अंदर देखा है, आपकी मैं चार नंबर में दिया हुआ, that means ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये जो चैप्टर जहाँ से ये आया है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। इससे जो नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हिंदी वाले बच्चे देख लीजिए।
ठीक है, अब बारी आ जाती है हमारे बड़े क्वेश्चंस की। आपको नज़र भी आ रहा होगा ये बीकॉम थर्ड ईयर देखो 2022 का है, मई 2022 का है जीएसटी का, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सेकंड क्वेश्चन क्या दे रखा है, explain tax structure in Indian India after and before implementation of the GST. GST को इम्प्लाई मतलब कि अप्लाई करने से पहले इंडिया के अंदर पहले की क्या सिचुएशन थी और अब की क्या सिचुएशन है उसको अप्लाई करने के बाद, ये भी क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। नेक्स्ट क्या है कि calculate the tax liability of Ankur limited drug manufacturer, that means ये आपका पूरा प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। प्रैक्टिकल क्वेश्चन को मैं पढ़ने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा। आपको क्या करना है, purchased Ankur limited and all these inputs are use for manufacture for a final product. ये आपको प्रोडक्ट दिए हुए हैं, हिंदी वाले बच्चे भी देख लीजिए। वैल्यू ऑफ गुड्स दिया हुआ है, सी जी एस टी बता रखा है, एस जी एस टी बता रखा है, कितने परसेंट लगने वाला है, sale of the Ankur limited की बात की जा रही है, ठीक है, C G S T central tax दिखा रखा है दोबारा से, ठीक है। ऊपर वैल्यू ऑफ द गुड्स की थी, यहाँ पर सेल ऑफ द गुड्स की बात की जा रही है, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, आप इसको इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है कि discuss the provision related with the place of the supply of goods and other than goods imported into और exported from the India. Imported और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के दौरान की बात की जा रही है, सप्लाई वाले चैप्टर से है। मैं आपको फिर बता रही हूँ, सप्लाई वाले चैप्टर जो है ना 2 से 3 है वो, उनमें से कोई ना कोई एक क्वेश्चन नज़र आएगा आपको। ये चैप्टर नंबर 10 है या 9 8 से शायद स्टार्ट हो जाते हैं, 8 9 10, ठीक है। ये, ये हिंदी में भी देख लीजिए बच्चे। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि explain the provision related with the time of supply service in case of the advance. Advance के उसकी बात की जा रही है, ठीक है। देखो सप्लाई वाले चैप्टर से आपके दो क्वेश्चन बन के आ चुके हैं, क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स, सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है कि explain the provision related to with cancellation of registration under the GST. GS, Registration वाला चैप्टर जो है चैप्टर नंबर 13, यहाँ से जो रजिस्ट्रेशन की कई बार प्रोसेस भी पूछी जाती है आपके एग्जाम के अंदर, यहाँ पर आपको जो आपके क्वेश्चन में पूछा हुआ है ये कैंसिलेशन का पॉइंट पूछा हुआ है। रजिस्ट्रेशन से कौन कौन से इस वाले चैप्टर जो 13 चैप्टर है यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला तो यही है amendment and cancellation of the registration under the GST, right. Next क्या है, इससे में जो क्वेश्चन बन सकता है procedure of the GST registration, registration की प्रोसेस पूछ सकते हैं और प्रोविज़न पूछ सकते हैं। यहाँ से ये तीन ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा इंपॉर्टेंट, या तो इसको कंबाइन करके भी पूछ सकते हैं कि आपको प्रोसीडर भी पूछ लिया एंड डिस्कस इट्स प्रोसेस भी पूछ लिया, ठीक है, प्रोविज़न पूछ लिया, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि write a note on the tax invoice in case of the supply of a service. Tax invoice की बात की जा रही है, ठीक है। आपको ये क्वेश्चन नज़र, दोबारा से रिपीट होता हुआ नज़र आ रहा होगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, write a note on the return under GST law. Return वाला चैप्टर, चैप्टर नंबर 15, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। और जो इसके अंदर एक और जो इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है वो क्या है, what do you mean by the return, how many type of the return are fill under the GST act. कितने तरह के आप जीएसटी जो सॉरी रिटर्न भरते हो। यहाँ पर एक छो-, छोटे नंबर में जो क्वेश्चन आता है जीएसटी, जीएसटी रिटर्न फॉर्म जो वन आता है ना, वो बहुत बार रिपीट किया गया है, तो उसको भी आप थोड़ा सा अच्छे से करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 9 कि explain the provision related to the detection, seizure and the release of the goods and the contingents in a transit. हम सीज कर लेते हैं ना सामान को, सीज कर देते हैं और फिर उसको रिहाई कर, अ, उसको रिलीज़ भी कर देते हैं गुड्स को। उसकी प्रोविजंस बताने हैं किस तरह से जीएसटी लॉ के अंदर आप किसी सामान को सीज करते हैं और फिर उसको, अ, प्रोविज़न अप्लाई होने के बाद, उसकी पूरी फुल फ्लेयर होने के बाद उसको किस तरह से रिलीज़ करते हैं, ये आपको प्रोविजंस बताने हैं, ठीक है। अब देखो आपके पूरे फिफ्टीन सेवनटीन चैप्टर हैं, मैं आपको इंपॉर्टेंस बता रही हूँ कौन कौन से चैप्टर आप करके जा सकते हैं जिससे आप क्या है ईजिली पास हो सकते हैं। देखो चैप्टर नंबर जो 17 है ऑफेंस एंड पेनल्टी का, वो आप बिल्कुल अच्छे से करके जाइए, ठीक है। पेमेंट ऑफ टैक्स है जिसके अंदर T D S, T C S और ई वे बिल आता है, 16 चैप्टर है, ठीक है। रिटर्न वाला चैप्टर है जहाँ से आपको type of return and, uh, meaning पूछ सकते हैं रिटर्न का, 15 चैप्टर है। उसके बाद आप क्या है tax invoice credit debit note वाला चैप्टर 14 चैप्टर है। Registration वाला चैप्टर आपका रज-, अ, 13 है, ये चैप्टर आपको करके जाना है। इनपुट टैक्स क्रेडिट, देखो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में वैसे बहुत कम बार रिपीट हुआ है इनपुट टैक्स क्रेडिट, बट मैंने जब से फर्दर यूनिवर्सिटी के अंदर बताया था वहाँ पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इनपुट टैक्स क्रेडिट और Registration से आया हुआ है, ठीक है। Levi and collection वाले से आया हुआ है। Composition scheme, composition scheme chapter number 6 और Levi वाला चैप्टर नंबर 5। अगर ये एक और मैं बता देती हूँ, कई बार क्वेश्चन में ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, ढूंढने लग जाते हैं। अगर Levi and collection of GST पूछा हुआ है तो ये चैप्टर नंबर 5 में है। अगर, अगर ये Levi and collection आपसे पूछा हुआ है आईजीएसटी, ये चैप्टर नंबर 8 में है। ये बहुत अच्छे से बता रही हूँ क्योंकि फिर बाद में कमेंट करके पूछते हैं, हमारे व्हाट्सएप नंबर से पूछते हैं। अ, सो मैं खुद ऐसे हैरान हो जाती हूँ कि पूरी वीडियो देखते नहीं हैं बच्चे, फिर भी आप कमेंट्स व्हाट्सअप करते रहते हैं। सो प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है, कोई भी वीडियो देखिए आप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की देखो या फिर किसी भी चैप्टर की सीरीज़ देखो, तो मैंने हर एक चीज़ नोट्स से अवेलेबल, कैसे अवेलेबल होंगे हमारे यहाँ से नोट्स, किस तरह से आपके डाउट क्लियर हो सकते हैं, वो मैंने सभी आपको वीडियोज़ के अंदर डिस्कस करके बता देती हूँ, है ना। सो हम्बल रिक्वेस्ट है, तो प्लीज़ पूरी वीडियो को देखिए। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं।
हमारे व्हाट्सएप नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं, जिससे हमारी जो टीम है वो आपको रिस्पॉन्स जल्दी ही देगी। बट आपसे आपकी एक कंडीशन है कि आप कैसे आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है। सबसे पहले आपका नाम मेंशन करना होगा, फिर आपकी यूनिवर्सिटी मेंशन करनी होगी, देन उसके बाद आपको जो चीज़ के, जिस भी चीज़ के अंदर दिक्कत है या फिर कोई भी चीज़ के नोट्स चाहिए तो आप पर्टिकुलर फॉर्म में बताओगे कि मैं इस स्ट्रीम से बिलोंग करता हूँ, मैं कॉमर्स से बिलोंग करता हूँ, क्योंकि इस इस चैनल पर Conceptual Study Point पर आपको तीन फैकल्टीज़ पढ़ाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, मैं कॉमर्स के लिए हूँ, हमारे सर हैं जो साइकोलॉजी के लिए हैं, और एक मैम है वो क्या है साइंस स्ट्रीम के लिए। तो आप पर्टिकुलर फॉर्म में अगर मैसेज करेंगे तो टीम को भी कन्वीनियंस होगी कि वो मैसेज अच्छे से फॉरवर्ड कर पाएँ, राइट। सो आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप अच्छे से मैसेज करें कि टीम अप, जल्दी से जल्दी आपको रिस्पॉन्स कर पाए, क्योंकि वो मैसेज फिर हमारे पास फॉरवर्ड होता है, देन आपको कहीं जाके रिस्पॉन्स मिलता है, फिर हम टीम के पास करते हैं, देन टीम टीम आपके पास करती है। डायरेक्ट नहीं होता। ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए हमने ये सभी चीज़ें पर्पज़ की हुई हैं, ठीक है। सो आई होप आपके लिए जो Question Paper है जीएसटी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा होगा, समझ में आया होगा। और अब दम जम के तैयारी कीजिए, डरने की कोई बात नहीं है। ऑल द वेरी बेस्ट। कोई भी दिक्कत है कमेंट कीजिए, हम आपकी सर्विस के लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे, ठीक है, जितना हमसे हो सकेगा। Thank you.